YM news and Yojana Haryana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा व कामना करता हूँ आप सभी भाई बहन ठीक होंगे, बेहतर होंगे। परसों से आप लोगों को जो है ये जो योजनाओं की अपडेट है या अन्य जो सरकार की जानकारी है वो नहीं मिल पा रही होंगी, क्योंकि परसों से हम मुख्यमंत्री साहब के साथ व्यस्त थे। आपने देखा भी होगा हमारा संवाद भी माननीय यशस्वी प्रदेश मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर से हुआ था। हमने कुछ ही अंश उस संवाद के इस प्लेटफॉर्म पर डाले भी थे। तो अब जो है हम फ्री हो चुके हैं। आज सुबह का एक कार्यक्रम है, वो दस बजे निपट जाएगा, फिर हम फ्री हैं आपकी सेवा में प्रत्य हमेशा की तरह ऐसे ही हाजिर रहेंगे। तो साथियों, हरियाणा सरकार ने दस योजनाओं के महाधमाके किए हैं। मकान, विवाह, छात्र शगुन और बड़े बड़े तोहफे हैं। और इन पर विस्तार से चर्चा करेंगे। ये बीपीएल बिना बीपीएल फैमिली आईडी में एक लाख अस्सी हजार से कम जिनकी भी इनकम, वो सभी को ये तोहफे हैं। ये तोहफे आज दस दस बड़ी बड़ी योजनाओं के, क्यों? क्योंकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो चौदह अप्रैल का जो वो है उनका, तो उस दिन जो है जितनी भी योजनाएं उनके नाम पर चल रही हैं उन्हें दोबारा से धमाका कर दिया गया है, उन्हें खोल दिया गया है। मैं बताऊंगा, अपने फार्म भर लेना। तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। Haryana फैमिली आईडी हो, Haryana बीपीएल राशन कार्ड हो, Haryana व केंद्र सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, या फिर Haryana से जुड़ा छोटा बड़ा कुछ भी हो जिसका लेना देना आपसे हो, जो आपके काम की खबर हो, वो सभी सबसे पहले देने का काम करते हैं, सटीक देने का काम करते हैं, विश्वसनीय देने का काम करते हैं। तो साथियों, अब सीधा धमाके पर आते हैं। हरियाणा साहब बाबा साहब आदर्श के आदर्शों पर चलकर जो है लोगों को ये सुविधाएं दे रही हैं। ये मैं इसका पूरा जो है आज डॉक्टर बी आर अंबेडकर की वैसाखी है, जयंती है, चौदह अप्रैल दो हज़ार तेईस है। तो साथियों, ये सभी जितनी भी वही हरियाणा सरकार का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। मैं इसका जो है आपको अब संवाद कर देता हूँ, इसका पूरा धमाका आपको कर देता हूँ। ले लेना भाई इन धमाकों को भाई। और ये सभी के लिए ऐसा नहीं भाई डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर जो है शेड्यूल कास्ट से थे, थे, से थे तो जो है उन्हीं के उन्हीं के नाम की जो चल रही है वो सभी अनुसूचित जाति के लोगों के लिए नहीं लिए सकी नहीं भाई, वो सभी के लिए बाबा साहब सभी के थे, सभी के हैं और सभी के रहेंगे। तो साथियों, मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना, ये देखो भाई पहली जो बड़ी योजना है, और ये जो है सभी के लिए, ये ऐसा नहीं है कि उनके मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के तहत गरीबी रेखा, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले, गरीबी रेखा का मतलब यह है, बीपीएल को क्या कहते हैं भाई, बी से बिलो, बिलो मतलब जो है वो होता है गरीबी, पी से पॉवर्टी, एल से लाइन, तो बीपीएल गरीबी रेखा, बिलो पॉवर्टी लाइन, यानी बिलो नीचे, पॉवर्टी गरीब, लाइन रेखा। तो ये कौन है, ये गरीबी रेखा से नीचे जीवन जाने वाले लोग कौन है, जिनकी इनकम एक लाख अस्सी हजार से कम है, वो सभी Haryana में गरीबी रेखा से नीचे जीवन जीवन वाले परिवार हैं। तो उनके लिए भाई उनकी लड़कियों की शादी में इकहत्तर हजार रुपए की जो है मदद जो है दी जाती है। और ये मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना इस योजना का नाम है। पहले जो ये स्कीम थी ये अनुसूचित जाति के लिए ये स्कीम थी, लेकिन विगत पिछले वर्षों से इस स्कीम को सभी के लिए कर दिया गया है और जो ऐसे भी जो उनके लिए भी है ये साथियों जिनका बीपीएल भी नहीं है और उनके लिए भी ये स्कीम है। तो सभी धर्म, सभी जाति, सभी वर्गों के लिए स्कीम इसमें इकतीस हजार, इक्यावन हजार, इकहत्तर हजार रुपए अलग अलग इसमें जो दिए जाते हैं, वो मैं डिटेल से चार से पांच कवरेज इस पर कर चुका हूं। एक बार डॉक्टर बी आर अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना के तहत मकान की मरम्मत के लिए अस्सी हजार रुपए का प्रावधान है और ये बीपीएल के लिए ये स्कीम है। वो बीपीएल बिना बीपीएल सबके लिए मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना। उसके अंदर जो है छह महीने शादी के छह महीने के भीतर भीतर जो है आवेदन करना होता है। शादी के छह महीने नहीं होने चाहिए शादी के, कभी आप छह महीने बाद जाओ। तो साथियों इसके तहत जो है अस्सी हजार रुपए इसके तहत दिया जाता है। मकान मरम्मत जिसे आप बोलते हो, मकान मरम्मत की जो योजना है ये भी अंबेडकर आवास नवीनीकरण योजना के नाम से हरियाणा प्रदेश के अंदर जानी जाती है। तो साथियों ये भी सभी धर्मों के लिए, सभी जातियों के लिए। और जो भैया देखो डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्रवृत्ति छात्र संशोधित योजना, भाई जो बाबा साहब पढ़े लिखे व्यक्ति थे तो ये जो है पढ़ाई लिखाई की योजना है, उसके तहत जिसकी ढाई लाख रुपए से चार लाख रुपए जो है वो है, पहले ढाई लाख तक के इनकम जिसकी थी उनको ये स्कीम मिलती थी, उनको इसका फायदा, ये स्कॉलरशिप आप समझ सकते हो। ये योजना का जो पैसा है सीधा पैसा में पैसा इनके खातों में आता है इस योजना के तहत। वो जो है पहले ढाई लाख तक की इनकम वालों को मिलती थी, लेकिन अब चार लाख तक जिसकी भी फैमिली आईडी में इनकम है वो डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्र संशोधित योजना जो है उसके तहत हजारों रुपए इसमें दिए जाते हैं भाई पढ़ाई लिखाई के लिए, आपकी फ्री शिक्षा के लिए। आप प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हो तब भी आपको, प्राइवेट कॉलेज में तब भी आपको मिलते हैं। मुख्यमंत्री सामाजिक समरसता अंतरजातीय विवाह शगुन योजना के तहत हरियाणा राज्य के स्थायी निवासी अनुसूचित जाति के लड़के लड़की से विवाह करने पर ढाई लाख रुपए दिए जाते हैं। अगर अनुसूचित जाति का जो लड़का है वो जनरल कैटेगरी या अन्य कैटेगरी की लड़की से विवाह करता है तब भी उनको ढाई लाख मिलेंगे। यदि अनुसूचित जाति की जो लड़की है वो लड़की जनरल कास्ट के या ओबीसी कास्ट के किसी भी लड़के से शादी करती है तब भी ढाई लाख मिलेंगे। तो ये भी एक योजना हरियाणा प्रदेश सरकार ने चला रखी है। प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मुफ्त कोचिंग की भी सुविधा है। मत्स्य पालकों को मत्स्य पालन पर साठ परसेंट तक की भी सब्सिडी दी जाती है। ये योजनाओं का धमाका। यदि कोई बिजनेस करता है तो बाबा साहब के नाम पर जो है उनको प्लाट पर दस परसेंट की छूट मिलती है। सूक्ष्म तथा लघु उद्योग के लिए भूमि मूल्य में बीस प्रतिशत तक की छूट है। विभिन्न प्रकार का यदि अत्याचार आप पर होता है तो आप जो है पीड़ित परिवार को पिचासी हजार रुपए से आठ लाख पच्चीस हजार रुपए तक की आर्थिक सहायता दी जाती है। साथियों, पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत पच्चीस सौ रुपए से साढ़े तेरह हजार रुपए जो है ये भत्ता पढ़ाई लिखाई के लिए प्रदेश सरकार देती है और ये सभी जातियों के लिए है। पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप जिसे बोला जाता है। तो दोस्तों ये भी बहुत बड़ा जो योजना है, इसका भी हरियाणा के अंदर बहुत बड़ा धमाका होता है, क्रेज होता है। अदालती मुकदमों को लड़ने के लिए डॉक्टर बाबा साहब के नाम पर एक योजना है, उसमें बाईस हजार रुपए जो है वकील करने के लिए, पैरवी करने के लिए अदालत में आपको दिए जाते हैं। हरियाणा फिर यहाँ जो है सफाई ये आयोग गठित करें, वो करें, ये तो भाई फिर ये चार पांच जो आयोग वगैरह ये एस सी एस टी से बिलोंग हो जाते हैं। तो ये जो योजना थी, ये सारी योजना सभी के लिए थी। इन सभी के आवेदन फॉर्म चल रहे हैं, जिसने अभी तक वो नहीं भरा है तो आप आवेदन फॉर्म भर सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।